जय माता दी। दर्शकों, आकर्षण बहुत बड़ी चीज़ होती है जो किसी को भी हो जाती है। कोई भी किसी को भी देखकर आसानी से उसकी ओर आकर्षित हो सकता है, लेकिन जब किसी को किसी पर आकर्षण आ जाए और वो प्यार उसको हासिल नहीं हो पाता तो वो इंसान बौखला जाता है, परेशान हो जाता है, दिन रात उसी के बारे में सोचता है और अन्य कार्यों पर भी ध्यान नहीं लगा पाता और इसके कारण उसके सभी प्रकार के कार्य बाधित हो जाते हैं और एक तरीके से जीवन बर्बादी की ओर चला जाता है। लेकिन जिसके बारे में वह विचार करता है, अगर वही उसको हासिल हो जाए तो उसके जीवन का उद्धार हो जाता है। तो एक बहुत ही आसान सा उपाय है जिसको करके आप किसी को भी आसानी से अपने वश में कर सकते हैं। बहुत बार आपने ये सुना होगा कि बहुत सी सामग्रियों का प्रयोग करके उपाय तो किए जाते हैं, किसी को वश में किया जाता है, लेकिन उसके लिए आवश्यकता होती है उस व्यक्ति की जिसको वह चीज़ आपको खिलानी पड़ती है। लेकिन आज मैं जो आपको totka बताने जा रही हूँ वो बहुत ही सरल totka है। किसी को कुछ नहीं खिलाना है, आप खुद ही इस टोटके को कर सकते हैं। बहुत ही आजमाया हुआ totka है। गुरुजी ने बहुत ही सिद्धियों से इस टोटके को तैयार किया है ताकि आप लोगों तक ये totka पहुंच जाए, आपको आपका प्यार हासिल हो जाए। तो आपको करना क्या है, आपको लेनी है दो लौंग और उन दोनों लौंगों को आपको सारे दिन अपने मुंह में रखना है। आप ये totka किसी भी समय कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, बस जो असली उपाय है यानी कि जहाँ से विधि शुरू होती है वह सिर्फ आपको रात को ही करना है। आप किसी भी दिन इसकी शुरुआत कर सकते हैं, बस आपको दो लौंग अपने मुख में रखनी है। सारा दिन उसको मुंह में रखें, रात को सोने से पहले उसको अपने मुंह में से निकालें और उसको सुखाएं और सुखाने के बाद उसका चूरा बना लें। उसका चूरा बनाने के बाद आपको उस लौंग के चूरे से उस व्यक्ति की फ़ोटो पर तिलक करना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, जिसे आप अपना बनाना चाहते हैं। तिलक करते समय आपको एक मंत्र का उच्चारण करना होगा। मंत्र कौन सा है वो मैं आपको बताती हूँ। ओम भगवती भगाभाव दायिनी देवी स्वाहा। इस मंत्र का आपको तीन बार उच्चारण करना है। इस उच्चारण को करने के बाद आपको तीन दिन लगातार ये उपाय करना है, यानी तीन दिनों तक आपको उस व्यक्ति की फ़ोटो पर तिलक करना है। पहले दिन तिलक करने के बाद आपको इसका असर नज़र आने लगेगा। यकीन मानिए, सुबह होने से पहले ही, आधी रात को ही वो व्यक्ति आपको कॉल करेगा, आपसे बात करने की कोशिश करेगा और तीन दिन के बाद पूर्ण रूप से आपके वश में हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आपका होके रह जाएगा। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो बटुआ यानी जिस चीज़ में आप उस व्यक्ति की फ़ोटो को रखेंगे, तिलक करने के बाद वो किसी और के हाथ नहीं लगना चाहिए, अन्यथा ये वशीकरण विफल हो जाएगा।
और आपकी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। इस बटुए को आप अपने पास रखिएगा और तीन दिन तक इस टोटके को कीजिएगा। आपका प्यार आपकी ओर बहत्तर घंटों में खींचा चला आएगा। जिस प्रकार से लोहा चुंबक को अपनी ओर खींचता है, उसी प्रकार से ये उपाय उस व्यक्ति को आपकी ओर खींच देगा। इस टोटके को अच्छे प्रकार से कीजिएगा और गुरुजी के द्वारा कोई मार्गदर्शन प्राप्त करना हो तो इन नंबरों पर ज़रूर संपर्क कर लीजिएगा। तो अब आप मुझे दीजिए इजाज़त, हम फिर हाजिर होंगे कुछ नए उपाय के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।